हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल में आपका। तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में puff sleeves बनाना सीखेंगे। तो देखिए, हमने ब्लाउज़ का ही फैब्रिक लिया है स्लीव्स बनाने के लिए और ये हमने अस्तर वाला फैब्रिक लिया है। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम कटिंग करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हमें अस्तर वाले फैब्रिक पर कटिंग करनी है स्लीव्स की। तो हम देखिए यहाँ पर सादा स्लीव्स की कटिंग करेंगे अस्तर वाले फैब्रिक पर। तो देखिए, अस्तर वाले फैब्रिक को हमें इस तरीके से फोल्ड करके रखना है। तो देखिए, कपड़े को इस तरीके से फोर पार्ट में रख लेंगे फोल्ड करके। और फोर पार्ट में रखने के बाद देखिए यहाँ से हमें टोटल लेंथ लेना है कितनी, छः इंची। छः इंच लेने के बाद देखिए यहाँ से हमें तीन इंच पर मार्क करेंगे। जिस तरीके से हम स्लिप्स डाउन करते हैं उसके लिए मार्क कर लेंगे। अब देखिए, इस तरीके से स्लिप्स की जिस तरीके से हम कटिंग करते हैं उसी तरीके से हम मार्क कर लेंगे। और यहाँ पर देखिए मार्क किया है, उसके बाद हमने कटिंग कर ली है। अब इसके बाद देखिए जो मेन फैब्रिक होता है उसके पर भी हमें इसी तरीके से कटिंग करनी है। तो देखिए, हमें मेन फैब्रिक को इस तरीके से फोल्ड करके रखना है पहले। तो देखिए यहाँ से इस तरीके से फोल्ड करेंगे हम। इस तरीके से फोल्ड करने के बाद देखिए हमें सेंटर वाले हिस्से से एक बार और फोल्ड कर देना है। इस तरीके से फोल्ड करने के बाद देखिए हमें इसकी जो टोटल लेंथ है वो चार इंच ही लेना है फ्रेंड्स। दो इंच चौड़ा है, इसमें हम बॉर्डर लगाएंगे। तो देखिए इस तरीके से हम इसकी कटिंग कर देंगे जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसकी। एक्स्ट्रा फैब्रिक कटिंग के बाद देखिए हम कपड़े को इस तरीके से रखेंगे। और इसके बाद देखिए इसकी जो टोटल लेंथ है वो हमें कितनी, बारह इंच लेना है। बारह इंच लेने के बाद देखिए हम यहाँ पर भी स्लिप्स जिस तरीके से मार्क करते हैं उसी तरीके से कर लेंगे। और इसके बाद कटिंग करेंगे इसकी। यहाँ पर हमें स्लिप्स को दो इंच डाउन करना होता है। तो इस तरीके से स्लिप्स की भी हम कटिंग कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर मेन फैब्रिक पर भी हमने स्लिप्स की कटिंग कर ली है। अब इसके बाद देखिए हम यहाँ पर वन स्लिप्स को पहले रेडी करेंगे और उसके बाद दूसरी स्लिप्स को। तो देखिए हमने बॉर्डर लिया है गोल्डन कलर का, यहाँ पर यूज़ करेंगे बॉर्डर का। तो सबसे पहले देखिए जो अस्तर वाला फैब्रिक है उसको लेंगे और जो मेन फैब्रिक वाला स्लिप्स है उसको लेना है। तो दोनों को इस तरीके से देखिए सेंटर वाले हिस्से में मार्क करेंगे पहले। अस्तर वाले फैब्रिक पर भी सेंटर वाले हिस्से से आप मार्क कर लें पहले और जो मेन फैब्रिक है उस पर भी मार्क कर लें। तो इस तरीके से मार्क करने के बाद देखिए यहाँ पर हम दोनों को इस तरीके से रखेंगे, बराबर करके इस तरीके से रख लेंगे दोनों को।
देखिए जो बैक वाला हिस्सा है वहाँ से हमें बराबर रखना है और आगे से जगह छोड़ना है। अब देखिए इसके बाद यहाँ से हम इस तरीके से हमें इसमें प्लेट डालेंगे, छोटी छोटी सी प्लेट डालेंगे फ्रेंड्स। यहाँ से हम पाँच से छः प्लेट डालकर कंप्लीट कर लेंगे वन साइड। और उसके बाद देखिए ऊपर से सिलाई को पेस्ट करेंगे। और उसके बाद देखिए यहाँ पर हमें सिंपल सिलाई को पेस्ट करना है। अब इसके बाद देखिए यहाँ से हमें बराबर करेंगे दूसरी साइड और वहाँ से भी हमें इसी तरीके से सिलाई को पेस्ट करना है। अब इसके बाद देखिए फ्रेंड्स पहले आप इस तरीके से सिलाई को पेस्ट कर लें। अब इसके बाद देखिए यहाँ से हम इसको बराबर करके नाप लेंगे पहले खाली जगह। देखिए यहाँ पर छः इंच तक हमारी खाली जगह, उसके बाद प्लेट्स हैं। तो इसके बाद देखिए यहाँ पर भी हम छः इंच तक पहले सिलाई को पेस्ट करेंगे और उसके बाद हमें प्लेट को डालना है। तो देखिए इसके बाद हम प्लेट डालेंगे तो यहाँ पर भी हम पाँच से छः प्लेट डालकर कंप्लीट कर लेंगे इस तरीके से। देखिए बराबर। और उसके बाद देखिए ऊपर से सिलाई को पेस्ट करेंगे। इस तरीके से हमारी प्लेट डालकर कंप्लीट हो गई है। अब इसके बाद देखिए हमें क्या करना है फ्रेंड्स, दूसरी साइड से हमें इस तरीके से सिलाई को पेस्ट करेंगे। और उसके बाद देखिए हमारे जहाँ से प्लेट डली है उन प्लेट का डायरेक्शन हमें बदलना है। तो देखिए हमें इस तरीके से अपोजिट साइड प्लेट का जो मुंह है वो करना है। तो देखिए अपनी साइड प्लेट को दबाते हुए और इस तरीके से सिलाई को पेस्ट कर लेंगे हम सारे हिस्से में। देखिए इसी तरीके से बाकी सारी प्लेट्स का जो मुंह है वो हमें अपोजिट साइड करना है। और इस तरीके से सारे हिस्से में कंप्लीट कर लेंगे हम प्लेट्स को डालकर। अब इसके बाद देखिए जो एक्स्ट्रा हमने अस्तर वाला फैब्रिक रखा था उसको इस तरीके से फोल्ड करना है हमें। और फोल्ड करने के बाद देखिए हाँ यहाँ से हमें बॉर्डर लेंगे और इस तरीके से बॉर्डर को ऊपर की साइड से पेस्ट करना है हमें। और इस तरीके से सारे हिस्से में बॉर्डर को हम लगाकर कंप्लीट कर लेंगे। अब देखिए दूसरी वाली साइड भी हमें इस तरीके से सिलाई को पेस्ट करना है।
तो देखिए इस तरीके से हमारी जो बॉर्डर है वो लगकर एकदम कंप्लीट हो गया है। अब इसके बाद देखिए फ्रेंड, दूसरी वाली जो स्लीव्स है वो भी हम इसी तरीके से रेडी कर लेंगे। तो दोनों स्लीव्स हमने रेडी कर लिए हैं। अब देखिए इस तरीके से हमें अटैच करना है। तो ये हमारे आर्म होल्स है ब्लाउज़ के, और हमें इस तरीके से देखिए यहाँ पर हम स्लीव्स का सेंटर वाला पार्ट लेंगे और सेंटर वाले से इस तरीके से हमें स्लीव्स को अटैच करना है। तो देखिए वन साइड पहले इस तरीके से अटैच कर लें स्लीव्स को, और उसके बाद दूसरी साइड भी हम स्लीव्स को इसी तरीके से अटैच कर लेंगे। इस तरीके से देखिए से हम आर्म होल्स को सीधा रखना है और एकदम सिलाई को सीधा रखेंगे और सिलाई को सारे हिस्से में अच्छी तरीके से डालकर कंप्लीट कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमारी स्लीव्स जो लगकर रेडी हो गई है। आप अपने फिटिंग के अकॉर्डिंग इसमें फिटिंग को डालकर कंप्लीट कर लें और दोनों सिलाई दोनों स्लीव्स को इसी तरीके से अटैच कर लें। तो देखिए यहाँ पर हमारी जो पफ स्लीव्स है वो एकदम बनकर रेडी हो गई हैं। तो फ्रेंड्स कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये पफ स्लीव्स की वीडियो कैसी लगी। और फ्रेंड्स अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले। Thank you.